नमस्कार बच्चों, कक्षा दस, एक्सरसाइज सेवन, यूनिट सेवन, निर्देशांक ज्यामिति आज हम करने जा रहे हैं। सबसे पहले निर्देशांक ज्यामिति में हमारा जो टॉपिक है वो है दूरी सूत्र। इसे इंग्लिश में DISTANCE FORMULA भी कहते हैं। अब दूरी सूत्र है क्या, ये मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, एक्स अक्ष है, वाई अक्ष एक्स अक्ष है और ये बीच में है शून्य। आपने इसके बारे में पहले भी पढ़ा है। ये इसके चार चतुर्थांश हैं। ये वाला पहला चतुर्थांश, ये दूसरा चतुर्थांश, यह तीसरा चतुर्थांश और यह चौथा चतुर्थांश है। ठीक है बच्चों, देखिए एक बिंदु हमें यहाँ दिया हुआ है, इस बिंदु के भुज और कोटि है x one comma y one. ठीक है, इसके जो निर्देशांक हैं वो है एक्स वन वाई वन। इसी प्रकार से एक बिंदु यहाँ बी दिया है, इसके निर्देशांक है एक्स टू वाई टू, ये वाई टू है। ठीक है, एक्स वन वाई वन है ए के निर्देशांक, एक्स टू वाई टू है बी के निर्देशांक। हमें दूरी सूत्र से इनके बीच की दूरी निकालनी है, इनके बीच की दूरी निकालनी है। तो बच्चों दूरी सूत्र के अनुसार इनके बीच की जो दूरी होगी, किस किस के बीच की, ए और बी के बीच की दूरी, तो इसको हम लिख सकते हैं दूरी ए बी, यह बराबर होगी under root x two minus x one का square plus x two minus x one का स्क्वायर, इसी प्रकार से y two minus one one y one का square, y two minus y one का स्क्वायर। एक बार फिर से देखिए, यह बिंदु है ए, इसके निर्देशांक है x one comma y one. यह बिंदु है बी, इसके निर्देशांक है x two comma y two. तो इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी कितनी होगी, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। यानी जो पहले लिखा है उन दोनों को माइनस करके स्क्वायर कर दो, चाहे इसको पहले लिख लो चाहे इसको पहले लिख लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। प्लस कर दो वाई टू में से वाई वन या वाई वन में से वाई टू भी कर सकते हो, क्योंकि दोनों का बाद में स्क्वायर ही हो जाना है। तो y two minus y one का होल स्क्वायर, और इनका पूरा फिर बाद में रूट भी निकालना है। यह रूट निकालने के बाद जो हमारे पास मान आएगा वह इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी होगी।
आशा करता हूँ यह DISTANCE FORMULA या दूरी सूत्र आपको अच्छे से समझ आएगा। और प्रश्नावली 7.1 के प्रश्न देखने के लिए आप हमारे बाकी वीडियोस को देख सकते हैं। हमारे चैनल पर आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे। धन्यवाद।